Welcome friends, welcome to Study Focus For Exams. कैसे हो भी आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई में एकदम मस्त होंगे। तो देखिए, जैसा आप सभी को पता है कि SSC 2022 mission mode के तहत तिहत्तर हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसीज मतलब रिपोर्ट की गई हैं और वो सितंबर 2022 तक है और उनके एग्ज़ाम भी कंडक्ट होने हैं। जैसे सीजीएल में बीस हज़ार के आसपास वैकेंसी है, सीपीओ में चालीस सौ, इक्कीस सौ, मतलब अच्छी वेटेज देखने को मिली है आपके एग्ज़ाम में वैकेंसीज़ की अगर हम बात करें। ठीक है, तो आप लोग अगर SSC 2022 को किसी भी एग्ज़ाम्स को अगर आप टारगेट कर रहे हो तो ये बहुत अच्छा मौका है और शायद ऐसा मौका आपको फिर कभी देखने को मिले भी ना। ठीक है, तो उसमें क्या है कि सबसे ज़्यादा जो मेन डाउट आ रहा है SSC की प्रिपरेशन में, चाहे वो सीजीएल की हो, सीपीओ वाले एस्पिरेंट हो, स्टेनो के हो, एमटीएस के हो, सीएचएसएल के हो या वेरियस किसी भी एग्जाम के हो SSC के थ्रू, जीडी वाले भी हैं, दिल्ली पुलिस के भी हैं, तो उन सबका एक कॉमन जो डाउट है वो यही आ रहा है कि सर करंट अफेयर कब से लेकर कब तक की पढ़ें। अगर हमारा सीजीएल दिसंबर में है, सीपीओ नवंबर में है, स्टेनो भी नवंबर में है, तो हम पढ़ें क्या? SSC तो पता नहीं कुछ भी पूछे जा रहा है, डेढ़ महीने डेढ़ साल की करंट अफेयर पूछ रहा है, दो साल की पूछ रहा है। ठीक है, तो आज उसी पर चर्चा करेंगे कि SSC पर्टिकुलर कितने मतलब कितने मंथ की करंट अफेयर आपको पढ़नी चाहिए और कितनी SSC पूछता है। तो चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अच्छा देखिए, करंट अफेयर की अगर हम बात करें ना, तो SSC जो है करंट अफेयर मात्र आपका छः से सात महीने की करंट अफेयर पूछता है। अब हो सकता है कि कुछ लोगों को ये सुनकर अजीब सा लगे कि छः सात महीने की करंट अफेयर का, हम तो एक एक साल की पढ़ के जाते हैं, हमारा तो कुछ नहीं होता है। अब देखिए, इसका एक थोड़ा सा एग्जाम्पल के तौर पर आप देख लीजिए कि ये छः सात महीने क्यों है, और शायद आपको भी अगर आपने नोटिस किया है पता नहीं, वरना हमने जितना नोटिस करा है तो छः सात महीने की SSC करंट अफेयर्स पूछता है। ठीक है, चलिए अब ये क्यों बोला जा रहा है इसके ऊपर भी देख लेते हैं। देखिए, SSC ने अभी 2022 में जो अभी एग्जाम हुए थे हाल ही में, एक हुआ था फेज़ टेन का। ठीक है, फेज़ टेन का एग्जाम हुआ था जिसका नोटिफिकेशन मई 2022 में आया था और एग्जाम हुआ था जुलाई 2022 में। इसकी पीडीएफ भी आप लोगों के पास होगी, अवेलेबल होगी इजीली। तो आ इसमें जो करंट अफेयर्स पूछी गई थी, इसमें करंट अफेयर मात्र पाँच से छः महीने के आसपास की पूछी गई थी, मतलब उसके अंदर अंदर, उससे बाहर कुछ नहीं था। अब आप कहोगे सर ऐसा कैसे? देखिए, सबसे बड़ी गलती जो हम लोग करते हैं या आप लोग कर रहे हो वो यही है कि अगर आपका एग्जाम जुलाई में किसी ने बता दिया कि हाँ जुलाई में SSC ने बताया, नोटिस आया कि जुलाई में आप लोगों का एग्जाम है, तो आप लोग क्या करते हो, जून तक उसकी करंट अफेयर पढ़ते हो। ठीक है, जून से लेकर पिछले एक साल की करंट अफेयर पढ़ोगे। बल्कि यही आप गलती करते हो। SSC जो है ना करंट अफेयर्स, वो अपनी नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग डिसाइड करती है, एग्जाम डेट के अकॉर्डिंग डिसाइड नहीं होता है। करंट अफेयर्स आपको नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग पढ़ना चाहिए। अब जैसे मई में इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ था तो आप अप्रैल छोड़ दो, एक महीने पहले का छोड़ दो अप्रैल, अब उससे आप आइडिया लगा लो सात आठ महीने, छः सात महीने, जो भी आपको जितना आप कवर कर सकते हो, वरना छः महीने छः सात महीने तो आपको कवर करना ही करना है। आपके पास टाइम है तो आप ज़्यादा भी कर सकते हो। तो आप आइडिया लगाइए, यहाँ से जनवरी हो गया आपके पास, फेब हो गया है और मार्च, और फिर यहाँ से छः महीने ये वाले, तो आप जुलाई से लगा लीजिए, यानी कि नौ महीने की, और जुलाई से लेकर मार्च पूछी गई है। आप पीडीएफ उठाकर देख लीजिए, ये एग्जाम डेट से रिलेटेड नहीं पूछा है कि मंथ डिसाइड नहीं किया है, ये डिसाइड किया है नोटिफिकेशन की डेट को रिलेटेड। जब नोटिफिकेशन आया है उससे एक मंथ छोड़ दो पहले और फिर छः महीने डिसाइड कर लो और उतना आप कवर कर लो, आपके करंट अफेयर्स आसानी से हो जाएंगे। आप कहोगे सर ये तो फेस टाइम ही है, एक एग्जाम में हो गया, जरूरी थोड़ी है हर एग्जाम में हो। चलो दूसरे एग्जाम की भी बात कर लेते हैं। ठीक, अगला है Delhi police head constable ministerial का। इसके तो एग्जाम खैर अभी चल ही रहे हैं, ये बीस अक्टूबर तक चलेंगे। इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ था मई दो हज़ार बाईस में, इसी में हुआ था। और इसका जो है ना, इसमें भी करंट अफेयर्स कहाँ से पूछी जा रही है, आप मई में नोटिफिकेशन जारी हुआ है, अप्रैल हटा दो, ठीक है, अप्रैल गायब करो, आपको मार्च तक पढ़ना है, जुलाई से लेकर कितने हो गए, नौ महीने, जुलाई से मार्च, इसी के बीच में करंट अफेयर पूछी गई है। कल की शिफ्ट का एनालिसिस बहुत सारे यूट्यूब ने कराया है, बस वो देखना जहाँ पे बच्चों ने डायरेक्ट बताया है, ठीक है, फर्जी यूट्यूब के मत देख लेना, वो तो खैर पेपर साढ़े दस बजे छूटा है तो दस बजे से लाइव हो गए, क्वेश्चन बता रहे हैं, पता नहीं कौन उन्हें फ़ोन पे क्वेश्चन बता देता, ये भी पता नहीं चलता हमें, ठीक है। तो जुलाई से लेकर मार्च नौ महीने की ही, इससे ज़्यादा करंट अफेयर ना इससे कम, ठीक है। आप इसे आजमा कर देख लेना, बीस तारीख तक पेपर चलेगा। और जो बच्चे देकर भी आए हैं वो भी कमेंट कर सकते हैं कि कल के शिफ्ट में हो गया है। गारंटी के साथ कह रहे हैं कि आठ नौ महीने से ज़्यादा की करंट अफेयर नहीं पूछता SSC कभी भी, ठीक है। तो सबसे बड़ी गलती तो आप लोग अपनी करंट अफेयर्स की प्रिपरेशन में आप यही करते हो, और इसका वेटेज रहता ही है। अगर पच्चीस क्वेश्चन पूछें तो चार से पाँच तो मिनिमम है और मैक्सिमम ये दस से बारह चला जाता है, क्योंकि करंट अफेयर्स में भी स्टैटिक पोर्शन रहता है। अब उसके ऊपर अलग से चर्चा करेंगे जब स्टैटिक के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, कल या परसों में, ठीक है, उस पर काम चल जैसे होगा बताएंगे। तो सबसे बड़ी गलती तो आप यही करते हो कि आप अपने एग्जाम डेट के अकॉर्डिंग करंट अफेयर्स की प्रिपरेशन करते हो, बल्कि आपको करंट अफेयर्स की जो प्रिपरेशन करनी है वो आपके नोटिफिकेशन की मंथ से प्रिपेयर करनी है, और उससे भी एक महीना छोड़ दो तब उसके बाद देखिए, ठीक है। तो ये था। अब बहुत से होते हैं कि मतलब SSC थोड़ा स्मार्ट हो चुका है, आप लोगों को भी थोड़ा स्मार्ट होने चाहिए। पता नहीं आपने नोटिस किया है या नहीं किया है, करके देखिए, ठीक है।
तो चलिए मतलब अब जिनका भी आने वाली आने वाले जो एग्जाम है उसके ऊपर बात करते हैं। जैसे AWTPO है, इसका नोटिफिकेशन जुलाई में जारी, जुलाई में हुआ था, एग्जाम इसका अक्टूबर में है, अट्ठाईस उनतीस के आसपास, सत्ताईस अट्ठाईस। तो आपको करंट अफेयर्स अभी टाइम है तो आप सितंबर 2021 से लेकर मई 2020 के बीच का पढ़ सकते हैं, ठीक है। सितंबर 2021 से लेकर मई 2020 का आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसी के बीच में ये SSC पूछेगा, इससे बाहर नहीं पूछेगा, इस बात की गारंटी दे रहे हैं। अब ये ऐसा ही बहुत कम होंगे जो आपको गारंटी लेकर कहेंगे कि हाँ करंट अफेयर्स यहीं तक आएगा। एक दो क्वेश्चन की बात नहीं कर रहे, वरना मैक्सिमम जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके इसी इसी बीच में रहेंगे, ठीक। अब बात करते हैं सीपीओ का। देखिए सीपीओ का नोटिफिकेशन जारी हुआ था अगस्त 2022, नवंबर एग्जाम है इसका नवंबर में, 10-11 नवंबर के आसपास। करंट अफेयर्स सेम वही सितंबर 2021 और जून 2022 तक इसमें आपको पढ़ना है, ठीक है। अपने अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और फिर बात करते हैं कि ssc steno की अगर हम बात करें तो स्टेनो का इसका भी नोटिफिकेशन अगस्त 2022 में आया था, नवंबर में पेपर है, ठीक है, शायद सत्रह अट्ठारह के आसपास। और करंट अफेयर्स इसमें भी सेम सितंबर 21 से लेकर जून 2022 तक ही आप लोगों को पढ़नी है। वहीं बात करते हैं सीजीएल 2022। देखिए सीजीएल 2022 में काफ़ी कैंडिडेट सीजीएल 2022 के लिए ही परेशान है, क्योंकि 20,000 के आसपास इसमें वैकेंसी है। इतनी वैकेंसी लग 3 गुना वैकेंसी के आसपास मान सकते हो, और इतनी वैकेंसी शायद कभी देखने को मिले ही ना। फिर नोटिफिकेशन इसका सितंबर 2022 में, फॉर्म हालांकि अभी चल ही रहे हैं, एग्जाम इसका दिसंबर में, ये टेंटेटिव है। करंट अफेयर्स आपको अक्टूबर 2021 से लेकर जुलाई 2022 तक कवर करनी है, सीजीएल 2022 की अगर हम बात करें, ठीक है। ये तो हो गया कि करंट अफेयर्स कहाँ से लेकर कहाँ तक करनी है। अब बात करते हैं कि सर पढ़ें क्या करंट अफेयर्स में, उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। तो देखिए करंट अफेयर्स के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये तो आप छोड़ ही नहीं सकते। हालांकि करंट अफेयर्स अपने आप में बहुत वास्ट है, अब पढ़ते रहो, पर उसमें ये टॉपिक है कि ये टॉपिक में से क्वेश्चन SSC को पसंद है, SSC क्वेश्चन हर सेट में आपको एक दो एक दो क्वेश्चन मिल जाएगा इससे रिलेटेड, ठीक है। जैसे कि स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स से रिलेटेड कौन सा अवार्ड किसे मिला है, स्पोर्ट्स में भी हो गया कौन सी पर्सनैलिटी किससे संबंधित है, जैसे कल देवेंद्र झाझरिया के बारे में पूछा, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है, विराट कोहली किससे संबंधित, मतलब इस तरह से क्वेश्चन वो पूछ सकता है स्पोर्ट्स में। दूसरा अवार्ड्स की अगर हम बात करें कि कौन सा अवार्ड किसे मिला, सरस्वती सम्मान किसे मिला, पहला किसे मिला, वो स्टैटिक पोर्शन में आ गया, पर करंट वाला वो पूछ सकता है, ठीक है। सरस्वती सम्मान आपके नोबेल प्राइज किसे मिले हैं, ठीक है, इस तरह के अवार्ड्स। रैंक्स, रैंक्स में मतलब परसेप्शन इंडेक्स में किसकी रैंक फर्स्ट किसकी है, भारत की कौन सी रैंक है, इस तरह से। और गवर्नमेंट स्कीम, ये गवर्नमेंट स्कीम दोनों पूछेगा, या तो नेशनल नेशनल भी और स्टेट की भी, यानी कि नेशनल एक तो सेंट्रल जो बना रही है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं, कब चालू की गई, किसने उद्घाटन करा, कहाँ करा, और उसकी अगर वो शॉर्ट फॉर्म रहती है तो उसकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। कोई सा भी एक वर्ड पूछ लेते हैं कि हाँ बताओ इसमें एस क्या है, इसमें एन क्या है, इस तरह से क्वेश्चन पूछते हैं। डिफेंस की अगर हम बात करें तो देखिए डिफेंस में रिसेंट में कोई एक्सरसाइज हुई है, वो कोई मिलिट्री इक्विपमेंट भारत ने खरीदा है वो चीज़, ठीक है। कोई अगर जैसे अभी रशिया और और यूक्रेन के बीच में चल रहा है तो वहाँ से कुछ क्वेश्चन पूछ सकता है, वो सब कुछ डिफेंस में ही आएगा, ठीक है। कोई मिसाइल्स अगर कोई भारत ने खरीदी है या कोई बनाई है डीआरडीओ के थ्रू, तो वो सब कुछ इसमें ही आएगा। फिर अगला है इंपॉर्टेंट डेज और थीम्स। अब इसमें डेज और थीम, कोई अगर नया डे स्टार्ट किया गया है उसकी थीम क्या है, ये ये क्वेश्चन बनते हैं। एमओयू यानी कि कौन से मेमोरेंडम साइन हुए किस कंट्री के साथ, जैसे अभी सिक्स फाइव जी लॉन्च करा है तो किस कंट्री के साथ, ठीक है। तो ये ये चीज़ें हैं। अगर कोई हम मतलब इवेंट लॉन्च कर रहे हैं किसी किसी कंट्री के साथ तो वो भी इसमें एमओयू में आ जाता है। अगला है बजट। बजट से क्वेश्चन देखने को मिलता है। कल के एग्जाम में दिल्ली पुलिस का आपने रिव्यू देखा होगा तो बजट से क्वेश्चन पूछे गए हैं कि एजुकेशन में कितना एलोकेट किया गया है, डिफेंस में कितना किया गया है, इससे क्वेश्चन बनते हैं। फिर अगला बुक्स एंड ऑथर्स, कौन सी अभी रिसेंट में बुक आई है वो, समिट कौन सी जी ट्वेंटी समिट कहाँ हुई है, जी सेवन समिट कहाँ हुई है, कौन किसने पार्टिसिपेट करा था, ठीक है, कॉन्फ्रेंसेज कहाँ पर हुई है, वो इसी में आ जाएगा। अपॉइंटमेंट, अगर कोई अपॉइंटमेंट हुई है, जैसे आज की ही बात करें तो उसमें पूछा गया था कि जे एन यू का अभी मतलब चीफ मतलब हेड कौन है, ये आज के पेपर में था दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल में, तो आप समझ सकते हो कैसे क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है मिसलेनियस। अब मिसलेनियस में क्या आएगा, मिसलेनियस में आपका आएगा नेशनल और इंटरनेशनल, यानी कि अभी ठीक है इसमें नेशनल और इंटरनेशनल दोनों तरह की न्यूज़ आ जाएंगी। जैसे अब आपको पता होगा कि अभी three D printed post office start किया गया है, वो कहाँ पे, बेंगलोर में स्टार्ट किया गया है, ठीक है। तो मतलब नव अभी कोई रिसेंट में अगर कोई फेस्टिवल हुआ है तो नवरोज़ का फेस्टिवल हुआ है, वो कहाँ पर, मतलब कौन सी कम्युनिटी उसे बनाती है, तो इस तरह के वो क्वेश्चन नेशनल और इंटरनेशनल दोनों में पूछ सकता है, ठीक। अब बात करते हैं कि सर ये तो बता दिया कि अब ये बताइए कि करंट अफेयर्स पढ़नी कहाँ से है। तो देखिए करंट अफेयर्स पढ़ने के लिए या तो आप किसी मैगजीन को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, मार्केट में बहुत सारी मैगजीन्स आती हैं, आप उनमें से किसी को फॉलो कर सकते हैं, किसी यूट्यूब से देख सकते हैं, ठीक है। अब हालांकि हम भी कोशिश करेंगे कि जितने हमने बारह पॉइंट्स ये आपको बताए हैं कि आपको एटलीस्ट बारह वीडियो तो प्रोवाइड कर दें इसी चैनल पर, ठीक है। पर अभी कोई कमिटमेंट नहीं कर रहे हैं कि हाँ हम आपको देंगे ही देंगे, पर जितना हो पाएगा उतना हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों को पूरे एक साल की करंट अफेयर्स आपके एग्जाम से पहले प्रोवाइड कर दी जाए इसी चैनल पर, ठीक। दूसरा, अगर आप अदर किसी यूट्यूब चैनल को फॉलो कर सकते हैं, बहुत सारी पेड पीडीएफ होती हैं, आप उनसे उन्हें फॉलो कर सकते हैं। पर एक बीच में एक क्वेश्चन आता है कि सर क्या डेली करंट अफेयर पढ़नी चाहिए? तो देखिए डेली करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं, पर आप खुद सोचिए कि अब अब अगर आप सीजीएल को फोकस कर रहे हैं, स्टेनो को कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं, या फिर और किसी मतलब जो दिल्ली पुलिस जो अभी दिसंबर जनवरी तक ही होने हैं, तो उसमें तो फिर भी करंट अफेयर्स आपकी अगस्त सितंबर तक ही आएगी, ठीक है। और अब चल रहा है अक्टूबर, तो अब डेली की करंट अफेयर पढ़ने का फ़ायदा है नहीं। आप अपने एग्जाम से एक महीने पहले पढ़िए मैगजीन से, वो वो ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि रिवीजन तो आपको फिर भी करना पड़ेगा, ठीक है, रिवीजन तो आपको फिर भी करना पड़ेगा ना। तो ये चीज़ें हैं। बाकी आप किसी भी मैगजीन को फॉलो कर सकते हैं, सारी हर यूट्यूब चैनल, हर मैगजीन अपने से बेहतर ही कोशिश करता है कि वो अच्छा कंटेंट आप लोगों को दे सके। हम भी आपको प्रोवाइड करेंगे, अब वो आपकी पसंद, आपकी मर्जी है कि आप देखें या ना देखें, ठीक है। वरना इतने पॉइंट्स तो जो हमने लिखे हैं करंट अफेयर्स के जो टॉपिक हैं, जैसे स्पोर्ट्स की है, अवार्ड्स एंड ऑनर्स, ये आपको हमारे ही चैनल पे आने वाले समय में देखने को मिल जाएंगे। अब आने वाले समय में ये नहीं है कि दस पंद्रह दिन में मिलेंगे, विद इन अ वीक आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो चैनल पर नए हो तो ये था, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा भाई, शेयर कर देना, अच्छी लगे तो लाइक कर देना, ना लगे तो डिसलाइक कर देना, मगर करना ज़रूर। तो चलिए, thank you, thanks for watching. और ये वाला मौका SSC 2022 जो mission mode जो चल रहा है, इसमें इसे अपने हाथ से जाने मत दीजिए। हम लोग भी कोशिश करेंगे कि आप लोगों को बेटर कंटेंट दे सकें, और कहीं अगर आपको हमारी ज़रूरत है तो हेल्प करें आपकी। Thank you, thanks for watching.